Hello everyone, this is zero chemistry और आज हम यहाँ पर चैप्टर नंबर टू शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है is matter around us pure. ठीक है, कि हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं या नहीं हैं, हम वो देखने वाले हैं आज। ठीक है, तो लास्ट लेक्चर में हमने यहाँ पर ख़त्म कर लिया था जो चैप्टर नंबर वन था। आज हम चैप्टर नंबर टू यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो हमें पता है कि मैटर होता है। ठीक है, मैटर क्या होता है सबको पता है। <coughs> अब मैटर को हम क्लासीफाई करेंगे। ठीक है, मैटर कितने प्रकार से हो सकता है, तो सबसे पहला टाइप यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्योर सब्सटेंस। प्योर सब्सटेंस और सेकंड टाइप क्या हो जाएगा हमारे पास, मिक्सचर्स। तो अगर हम बात करें कि जो ये यहाँ पर प्योर सब्सटेंस क्या होता है और मिक्सचर्स क्या होता है, तो यहाँ पर इसका एक जनरल सा आइडिया ले लेंगे हम। ठीक है, उसके बाद इसको फर्दर क्या करेंगे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर प्योर सब्सटेंस की बात करें तो प्योर सब्सटेंस में इसका कंपोजिशन फिक्स हो, जिसका कंपोजिशन क्या हो, फिक्स हो। तो यहाँ पर अगर कंपोजिशन फिक्स है मैटर में, क्या क्या मैटर में जैसे प्रेजेंट रहेगा, तो उसको हम कहेंगे यहाँ पर क्या है, ये ये प्योर सब्सटेंस है। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। जैसे हमारे पास क्या है, एच टू ओ है, जैसे हमारे पास क्या है, ओ टू है। ठीक है, तो ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन में हमारे पास पता है हमारे को कि यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, यहाँ पर सिर्फ ऑक्सीजन के ही एटम्स प्रेजेंट है। यानी कि ऑक्सीजन के जब भी एटम्स प्रेजेंट रहेंगे तो इसमें क्या है, हमको कंपोजिशन पता है कि इसमें हमेशा दो ऑक्सीजन के एटम्स रहेंगे। यानी कि अगर कहीं पर आपको ऑक्सीजन गैस दिख रही है तो वहाँ पर आपको पता रहेगा कि उसमें ओ टू के ही मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट रहेंगे। तो यहाँ पर हमें पता है कि कंपोजिशन क्या है, फिक्स है। तो जहाँ पर क्या हो, कंपोजिशन फिक्स हो, तो उसको क्या कहेंगे हम, प्योर सब्सटेंस कहेंगे। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे एच टू ओ। तो एच टू ओ का मॉलिक्यूल है, तो हमेशा जहाँ पर भी आपको पानी दिखेगा उस पानी में क्या रहेगा, यहाँ पर दो हाइड्रोजन के एटम्स रहेंगे और एक ऑक्सीजन का एटम रहेगा। ठीक है, दो हाइड्रोजन का एटम रहेंगे और एक ऑक्सीजन का एटम रहेगा। तो यहाँ से हम बता सकते हैं कि जो प्योर सब्सटेंस होता है उसमें क्या रहता है, यहाँ पर कंपोजिशन फिक्स रहता है। ठीक है, इतनी बात I think आपको समझ में आ गई होगी। फिर यहाँ पर बात करें हम कि मिक्सर्स क्या होते हैं, तो मिक्सर यानी कि जिसमें क्या रहेगा, यहाँ पर कंपोजिशन फिक्स नहीं रहेगा। मिक्सचर्स में क्या नहीं होगा, कंपोजिशन फिक्स नहीं होगा। जैसे मैं बात करूँ यहाँ पर क्या ले लिया मैंने, यहाँ पर मैंने वाटर ले लिया, वाटर ले लिया और वाटर के साथ मैंने अल्कोहल ले लिया, इथाइल अल्कोहल ले लिया। चलो सिंपल अल्कोहल क्या ले लिया मैंने, इथाइल अल्कोहल ले लिया। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, कितना भी अमाउंट में, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दस एम एल मैंने क्या ले लिया, दस एम एल ले लिया मैंने क्या, वाटर, वाटर ले लिया, और यहाँ पर टेन एम एल मैंने ले लिया किस चीज़ का, यहाँ पर अल्कोहल का, C two H five O H का। ठीक है, इथाइल अल्कोहल आपको पता ही होगा। ठीक है, तो इतना अगर मैंने यहाँ पर इसको ले लिया, तो यहाँ पर दस एम एल लिया था और यहाँ पर क्या ले लिया मैंने, दस एम एल। तो अभी मेरे पास इसका दस एम एल था। फिर अगर मैंने इसमें बीस एम एल मिला दिया किसका, यहाँ पर C two H five O H का, इथाइल अल्कोहल, तो यहाँ पर कंपोजिशन चेंज हो गई ना। तो मैं कभी भी कंपोजिशन चेंज कर सकता हूँ। ठीक है, तो जब भी हम कंपोजिशन चेंज कर सकते हैं, उसका अमाउंट चेंज कर सकते हैं किसी का भी, तो वहाँ पर हम कहेंगे कि ये क्या रहेगा, ये इस तरीके के जो भी मैटर्स होंगे हमारे पास वो मिक्स मिक्सचर रहेंगे। ठीक है, तो मिक्सचर में क्या होता है, कंपोजिशन फिक्स नहीं रहती है, और यहाँ पर प्योर सब्सटेंस में क्या होगा, कंपोजिशन हमेशा फिक्स रहेगा। I think ये बात आपको समझ में आ चुकी होगी।
फिर यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो प्योर सब्सटेंस होता है फर्दर उनको कितने पार्ट में यहाँ पर क्लासीफाई किया जा सकता है। तो यहाँ पर अगर बात करें प्योर सब्सटेंस की, तो प्योर सब्सटेंस को यहाँ पर दो पार्ट में क्या कर सकते हैं हम, क्लासीफाई कर सकते हैं, जिसमें से पहला पार्ट हमारे पास क्या है, एलिमेंट्स। एलिमेंट्स क्या यानी कि क्या होगा, इसको कि क्या नहीं किया जा सकता, सिंपलर सब्सटेंस में यहाँ पर क्या नहीं किया जा सकता, ब्रेक डाउन नहीं किया जा सकता। जैसे अगर मैं बात करूँ, मेरे पास क्या है, आयरन है, आयरन यानी कि लोहा, लोहा है मेरे पास, लोहा का मेटल मेरे पास अगर है तो वहाँ पर किसके एटम्स प्रेजेंट होंगे, सिर्फ आयरन के ही एटम्स प्रेजेंट होंगे। किसके एटम्स प्रेजेंट होंगे, सिर्फ आयरन के ही एटम्स प्रेजेंट होंगे। तो इस तरीके का कोई भी अगर आपको मैटर दिखता है जिसमें सिर्फ एक ही प्रकार के, जिसमें सिर्फ एक ही प्रकार के एटम मौजूद हों, उसको हम कहते हैं कि वो क्या है, वो एलिमेंट है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको कुछ एग्जांपल और दो एलिमेंट के, जैसे ओ टू, ओ टू हमने भी देखा था। ओ टू में क्या है, ओ टू में मेरे पास क्या है, ओ टू में सिर्फ ऑक्सीजन के ही एटम प्रेजेंट हैं। तो अगर मैं कहूँ यहाँ पर कि ओ टू क्या है, तो ओ टू एक एलिमेंट है, यानी कि ऑक्सीजन हमेशा एक एलिमेंट। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर ओ थ्री, तो ओ थ्री में किस किस के यहाँ पर क्या है, एटम्स प्रेजेंट है, तो यहाँ पर भी सिर्फ ऑक्सीजन के ही एटम प्रेजेंट है। तो ओ थ्री यानी कि ओजोन, ओजोन भी क्या होगा, एलिमेंट होगा। I think आपको ये बात समझ में आ रही होगी। कहीं पर आपको एग्जाम में क्या दे दे, यहाँ पर ओ टू दे दे या ओ थ्री दे दे और पूछे कि इनमें से एलिमेंट कौन है, तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो ओ थ्री है वो भी एलिमेंटल फॉर्म में ही है, यहाँ पर ओ टू है वो भी एलिमेंटल फॉर्म में ही है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, जैसे अगर मैं ग्रेफाइट, ग्रेफाइट ले लेता हूँ, ग्रेफाइट का एग्जाम्पल ले लेता हूँ, ग्रेफाइट का एग्जाम्पल मैंने ले लिया। तो ग्रेफाइट क्या होता है, कार्बन का एक एलोट्रोप होता है, यानी कि कार्बन का अपर रूप है, ठीक है। तो अपर रूप क्या होता है, जिसमें सिर्फ उसी के ही क्या रहें, एटम्स प्रेजेंट रहें, सिंगल एटम्स प्रेजेंट रहें। तो <coughs> सिंगल टाइप ऑफ क्या रहे, एटम्स प्रेजेंट रहे, तो कार्बन ही कार्बन प्रेजेंट रहते हैं किसमें, ग्रेफाइट में। तो अगर एग्जाम में दे दे आपसे कि ग्रेफाइट क्या है, तो अगर उसमें एलिमेंट का बोल रखा उसने, तो यहाँ पर आपको इस पर भी टिक करना पड़ेगा। ऐसे ही अगर डायमंड भी दे दे, ठीक है, डायमंड क्या होता है, ठीक है, डायमंड, तो डायमंड की यहाँ पर क्या रहेगा, ये भी कार्बन का एलोट्रोप है, इसमें भी सिर्फ कार्बन के ही एटम्स प्रेजेंट रहेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये भी एक एलिमेंट है, ठीक है। तो आपको कहीं पर अगर एक ही टाइप के एटम्स प्रेजेंट हैं, एक ही टाइप के एटम्स जहाँ पर भी प्रेजेंट रहेंगे वो एलिमेंट होगा, तो वहाँ पर आप एलिमेंट टिक करके आएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर बात आती है, इसके बाद हम कौन सा ले लेते हैं, यहाँ पर सेकेंड टाइप क्या था इसका, सेकेंड टाइप था यहाँ पर कंपाउंड। तो हमने देखा कंपाउंड में क्या होगा, फिक्स कंपोजिशन होगा। जैसे हमने एग्जांपल ले लिया था वाटर, वाटर का एग्जांपल लिया हमने अभी, तो वाटर में क्या है, हमेशा टू रेशियो वन में ही रहेगा, ठीक है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो आप कहीं पर भी वाटर आप देखोगे तो उसमें हमेशा क्या रहेगा, टू रेशियो वन में ही रहेंगे हाइड्रोजन ऑक्सीजन। फिर मैं बात करूँ यहाँ पर क्या है, सी एच फोर यानी कि मीथेन है। मीथेन में क्या होगा, यहाँ पर एक कार्बन रहता है और चार हाइड्रोजन रहते हैं। तो यहाँ पर हमेशा मीथेन आप कहीं भी जाओ वहाँ पर इसका कंपोजिशन फिक्स रहेगा, हमेशा चार हाइड्रोजन और एक कार्बन ही देखने को आपको मिलेगा। तो इस तरीके के जो भी यहाँ पर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको क्या कहा जाता है, उनको यहाँ पर कंपाउंड कहा जाता है। फिर बात आती है यहाँ पर किस चीज़ की, मिक्सचर की। सेकेंड टाइप ऑफ मैटर क्या है हमारे पास, मिक्सचर है। यानी कि जब हमने देखा था यहाँ पर क्या है, फिक्स कंपोजिशन नहीं होता है। जहाँ पर फिक्स कंपोजिशन देखने को नहीं मिलेगा उसको हम कहेंगे यहाँ पर कि ये किसका एग्जाम्पल है, ये है मिक्सचर का एग्जाम्पल। तो मिक्सचर को भी फर्दर क्लासीफाई किया जाता है दो टाइप्स में। सबसे पहला उसमें क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर। सबसे पहला क्या होता है, होमोजीनियस मिक्सचर। होमोजीनियस मिक्सचर क्या होता है, होमोजीनियस मिक्सचर को अगर हम समझना चाहें तो होमोजीनियस मिक्सचर में क्या होता है, यूनिफॉर्म कंपोजिशन होता है। यूनिफॉर्म कंपोजिशन का मतलब क्या है, जैसे मैं एग्जांपल के लिए आपको बता दूं यहाँ पर कि मेरे पास अगर पानी है और पानी में मैंने यहाँ पर शुगर ऐड कर दिया, वाटर था मेरे पास, वाटर था और वाटर में मैंने शुगर ऐड कर दिया। वाटर में अगर मैंने शुगर ऐड करा तो उसके बाद जब ये घुल जाता है इसमें पूरी तरीके से, तो यहाँ पर हमको पता नहीं चलता। जब अगर इसको हम देखें नेक्ड आई से तो यहाँ पर हमको पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ पर क्या है। अगर हम इतना क्या ले लें <coughs> इतना, इतनी जगह हम यहाँ पर देखें, ठीक है, इसको अगर हम देखें, इतने को ऑब्जर्व करें, इतनी जगह को ऑब्जर्व करें, और फिर अगर यहाँ पर सेकंड सैंपल हम यहाँ से लें तो हम यहाँ पर क्या नहीं कर सकते, डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं। डिफ्रेंशिएट नहीं करने का मतलब क्या है कि जो कंपोजिशन हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है वही कंपोजिशन हमें यहाँ भी देखने को मिलेगा। I think आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि यूनिफॉर्म कंपोजिशन का मतलब क्या है कि हम सैंपल कहीं से भी अगर उठा लें, यहाँ पर कहीं सर कहीं पर से भी हम इसका सैंपल कलेक्ट करें तो वहाँ पर का कंपोजिशन अगर हमको देखने को मिलेगा तो जो चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी वही चीज़ आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगी। इसको कहा जाता है यूनिफॉर्म कंपोजिशन। I think ये बात आपको समझ में आ चुकी होगी कि यूनिफॉर्म कंपोजिशन क्या होता है। तो यूनिफॉर्म कंपोजिशन जिस भी मिक्सचर में आपको देखने को मिलेगा उस मिक्सचर को कहा जाएगा कि ये क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर है। ठीक है, अब बात आती है यहाँ पर सेकंड टाइप ऑफ यहाँ पर मिक्सचर की, तो दैट इज हेट्रोजीनियस मिक्सचर। तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर क्या होता है साहब, यहाँ पर अगर होमोजीनियस में यूनिफॉर्म कंपोजिशन था तो यहाँ पर नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन हो जाएगा। तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स क्या होते हैं, जहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है, हेट्रोजीनियस कंपोजिशन, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन होगा। नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन का मतलब क्या है, जैसे मैंने क्या लिया, यहाँ पर मेरे पास कोई मिक्सर हो गया है, ठीक है, और मैंने यहाँ का सैंपल लिया, यहाँ पर का सैंपल कलेक्ट किया, दो अलग-अलग सैंपल मैंने कलेक्ट किए, तो जो कंपोजिशन यहाँ पर मिला मुझे वो कंपोजिशन अगर यहाँ पर नहीं मिलता है तो इस तरीके का मिक्सचर जो भी होगा वो क्या कहलाएगा हमारे पास, हेट्रोजीनियस मिक्सचर यहाँ पर कहलाएगा। ठीक है, जैसे आपने क्या कर दिया, आपने सैंड और क्या ले लिया यहाँ पर सॉल्ट, सैंड और सॉल्ट को एक साथ आपने क्या कर दिया, मिक्स कर दिया, तो उसमें जो कंपोजिशन बनेगा वो आपको हर जगह पे सेम देखने को नहीं मिलेगा। जैसा अगर बात करें आप यहाँ पर वाटर एंड ऑयल की, अगर पानी में आप क्या मिला दें, तेल मिला दें, तो वहाँ पर जो कंपोजिशन देखने को मिलेगा आपको वो नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन देखने को मिलता है। तो इस तरीके के जो भी मिक्सचर होते हैं उनको हेट्रोजीनियस मिक्सचर कहा जाता है। आई थिंक आपको ये बात समझ में आ चुकी होगी। फिर आगे यहाँ पर हम बढ़ते हैं कि सॉल्यूशन, अब सॉल्यूशन की बात करते हैं, ठीक है। हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक क्या आता है, नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास सॉल्यूशन। ये सॉल्यूशन होता क्या है, ठीक है। सॉल्यूशन को हिंदी में कहा जाता है कि विलयन, ठीक है। सॉल्यूशन को हिंदी में विलयन कहा जाता है। <coughs> ये विलयन होता क्या है, विलयन क्या है, a solution is a homogeneous mixture. Solution क्या है, सॉल्यूशन एक होमोजीनियस मिक्सचर है, ठीक है। ये बात सबको समझ में आ रही होगी कि होमोजीनियस मिक्सचर क्या था। अभी देखा हमने कि जहाँ पर यूनिफॉर्म कंपोजिशन देखने को मिलता है वो क्या होता है, वही हमारे पास क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर होता है। तो सॉल्यूशन भी क्या है, एक होमोजीनियस मिक्सचर है। सॉल्यूशन क्या है, एक होमोजीनियस मिक्सचर है। अब आगे बात करते हैं, the particles of a solution are smaller than one nanometre. जो क्या होते हैं, पार्टिकल होते हैं, किस चीज़ के, सॉल्यूशन के पार्टिकल्स होते हैं। वो किससे छोटे होते हैं, वो होते हैं एक नैनोमीटर से छोटे, ठीक है। उनका डायमीटर क्या होता है, एक नैनोमीटर से छोटा होता है, यानी कि नैनोमीटर में कितने मीटर होते हैं, ten to the power minus nine metre, यानी कि बहुत ही छोटा यहाँ पर क्या है, ये साइज है। तो ये जब इतना छोटा साइज होता है तो हम इनको क्या नहीं कर सकते, नेक्ड आइज से देख ही नहीं सकते, ठीक है। तो जो सॉल्यूशन के पार्टिकल्स होते हैं उनको हम नेक्ड आइज से नहीं देख सकते हैं। इतनी बात आई थिंक आपको समझ में आ रही होगी। फिर हम बात करें यहाँ पर because of very small size, ठीक है, तो दे डू नॉट स्कैटर, वो प्रकीर्णन नहीं करते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर जब भी हम क्या करेंगे, वहाँ पर लाइट पास करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, यहाँ पर इसके पार्टिकल्स क्या हैं, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, तो जब हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर लाइट पास कराने की कोशिश करते हैं, यहाँ से हम लाइट पास कराते हैं यहाँ से, तो वो यहाँ पर जो इसके पार्टिकल्स है क्योंकि बहुत छोटे होते हैं और हमको पता है कि प्रकीर्णन जो होता है, स्कैटर स्कैटरिंग जब होती है तो वो किसके कारण होती है, पार्टिकल्स के कारण होती है। लेकिन जब उनका क्या हो, इतना साइज हो कि वो क्या कर सके, उनको यहाँ पर स्कैटर कर सके, तो उनके लिए उनको कुछ साइज होना ज़रूरी है। बट इनका क्या होता है, बहुत ही स्मॉल साइज होता है, ten to power nine metre, यानी कि एक नैनोमीटर का साइज इनका होता है। तो ये इनफ नहीं होते हैं क्या करने के लिए, स्कैटरिंग करने के लिए। तो यहाँ पर जब भी लाइट पास कराई जाएगी तो यहाँ पर स्कैटरिंग का फिनोमिना आपको देखने को नहीं मिलेगा, और जो बीम ऑफ लाइट है वो डायरेक्टली पास कर जाएगी इन पार्टिकल से, यानी कि सॉल्यूशन से डायरेक्ट पास कर जाएगी, और यहाँ पर हमको कोई भी विजिबल पाथ नहीं दिखने वाला, ठीक है। तो यहाँ पर सॉल्यूशन की बात आएगी जब भी, तो यहाँ पर आपको विजिबल पाथ क्या नहीं, यहाँ पर कोई सॉल्यूशन में आपको दिखेगा नहीं।
ठीक है, और यहाँ पर आपको क्या स्कैटरिंग देखने को नहीं मिलती है। I think इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी। फिर यहाँ पर बात करें हम कि the solute particles can not be separated, जो सॉल्यूट के पार्टिकल्स होते हैं उनको सेपरेट नहीं किया जा सकता। किससे सेपरेट नहीं किया जा सकता? तो फिल्ट्रेशन से सेपरेट नहीं किया जा सकता। सिंपली हम फिल्ट्रेशन क्या करते हैं, <laughs> जैसे आप चाय वगैरह छानते होंगे तो वो प्रोसेस क्या है, छन्नी से चाय छानना फिल्ट्रेशन के प्रोसेस है। तो इस तरीके के प्रोसेस से हम क्या नहीं कर सकते, यहाँ पर सॉल्यूशन क्या नहीं कर सकते, सॉल्यूट के पार्टिकल्स को क्या नहीं कर सकते, यहाँ पर अलग नहीं कर सकते हैं मिक्सचर से। कौन से मिक्सचर से? यहाँ पर सॉल्यूशन वाले होमोजीनियस मिक्सचर से हम यहाँ पर इनको अलग नहीं कर सकते हैं with the help of filtration. ठीक है, I think ये बात आपको समझ में आ रही होगी। फिर बात करते हैं the solute particles do not settle down. और ये अगर हमने क्या करा, यहाँ पर हमने होमोजीनियस क्या बनाया मिक्सचर, किसका सॉल्यूशन, सॉल्यूशन हमारे पास यहाँ पर मौजूद है और हमने सॉल्यूशन को बना के छोड़ दिया। यानी कि जैसे हमारे पास एग्जांपल है कि हमने क्या करा, शुगर को लिया, पानी में घोला और थोड़ी देर के बाद लिया उसको छोड़ दिया, ठीक है, ऐसे ही। तो हम क्या देखते हैं कुछ देर बाद यहाँ पर जो उसके सॉल्यूट के पार्टिकल्स, यानी कि जो यहाँ पर शुगर के मॉलिक्यूल्स हमने शुगर के शुगर उसमें घोल रखा है, तो वो क्या नहीं होगा, उसके पार्टिकल नीचे नहीं बैठेंगे। तो यहाँ पर बात करें हम तो यहाँ पर do not settle down, तो वो नीचे नहीं बैठते हैं when left undisturbed, जब उनको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं बिना डिस्टर्ब करे हुए, ठीक है। तो इससे क्या समझ में आता है हमें कि जो सॉल्यूशन होता है वो स्टेबल होता है, स्टेबल यानी कि उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, तो वो वैसे ही रहेगा, उसके पार्टिकल्स वहाँ पर घुले हुए ही रहेंगे, ठीक है। तो इस तरीके का जो सॉल्यूशन होता है उसमें क्या होता है, पार्टी ये स्टेबल फॉर्म में रहता है, ठीक है, यानी कि वहाँ पर उसके जो सॉल्यूट के पार्टिकल्स हैं वो नीचे नहीं बैठेंगे। तो इस, इसको क्या कहा जाता है कि ये सॉल्यूशन क्या है, स्टेबल है, ठीक है। ये बात I think आपको समझ में आ चुकी होगी। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं यहाँ पर एट एनी पर्टिकुलर टेम्परेचर। यहाँ पर एक चीज़, एक टर्म आता हमारे पास सैचुरेटेड सॉल्यूशन का। ये सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है? तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब जब हमारे पास क्या था, यहाँ पर मैं एग्जांपल से समझा देता हूँ आपको, ठीक है। हमारे पास क्या था, यहाँ पर पानी था, ठीक है, वाटर है। वाटर में हमने क्या किया, वाटर में हम यहाँ पर से शुगर ऐड करते जा रहे हैं, वाटर में हम शुगर ऐड करते जा रहे हैं और धीरे धीरे करके हमने शुगर इसमें ऐड करते जा रहे जा रहे जा रहे, इसमें घुलता जा रहा है। तो एक टाइम ऐसा आएगा, एक टाइम ऐसा आएगा कि अब उसके बाद क्या नहीं होना, क्या नहीं होगा, इसमें शुगर ऐड नहीं होगा, ठीक है, शुगर उसमें घुलेगा नहीं। हम शुगर डालते तो रहेंगे लेकिन वो नीचे बैठ जाएगा, ठीक है। <laughs> शुगर हम ऐड तो कर रहे हैं बट क्या नहीं होगा, वो इसमें घुलेगा नहीं, वो डायरेक्टली नीचे बैठ जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो यहाँ पर स्पेसेस बचे हुए थे, ठीक है, हमको पता है कि वाटर क्या होता है, वाटर एक लिक्विड है और लिक्विड के बीच, पार्टिकल्स के बीच में एक स्पेस रहता है, ठीक है, एक स्पेस रहता है। तो शुगर को हम ऐड कर रहे हैं तो शुगर उन्हीं स्पेसेस को क्या करता है, ऑक्यूपाई करता है, उन्हीं जगहों पर शुगर क्या करता है, जगह ले लेता है और इसमें धीरे धीरे घुलता रहता है। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि जब वो सारे स्पेस क्या हो जाएंगे, फुलफिल हो जाएंगे। यानी कि जो हमको पता था ना पार्टिकल के बीच में स्पेस होते हैं, वो सारे स्पेस जब भर जाएंगे तो यहाँ पर शुगर अब ऐड होना बंद हो जाएगा, यानी कि अब उसमें घुलेगा नहीं, लेकिन वो नीचे बैठने लग जाएगा, नीचे बैठना शुरू हो जाएगा, वो घुलेगा नहीं उसमें। तो जब इसमें घुलेगा नहीं तो उस पॉइंट पर जबकि क्या कर दिया, इस शुगर ने घुलना बंद कर दिया, तो उस टाइम हम कहेंगे कि ये सॉल्यूशन जो है कैसा हो चुका है, ये हो चुका है सैचुरेटेड। तो ये सॉल्यूशन क्या हो चुका है, सैचुरेटेड हो चुका है। तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्यूशन उस टाइम <coughs> सैचुरेटेड सॉल्यूशन उसको कहते हैं कि जब उसमें क्या हो, सॉल्यूट घुलना बंद हो जाए, ठीक है, तो उसको कहा जाता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब बात आती है कि सैचु-, ये क्या होता है। <coughs> नेक्स्ट हम एक यूज आता है इसमें सॉल्युबिलिटी का, कि सॉल्युबिलिटी क्या होती है। तो सॉल्युबिलिटी किसी क्या होती है सॉल्यूशन के लिए, सॉल्युबिलिटी कि जितना उसमें मैक्सिमम क्या कर सका हमने, क्या कर सका ये, जितना हमने उसमें ये सॉल्यूट शुगर है, शुगर एज ए सॉल्यूट रहेगा यहाँ पर, ठीक है, पानी एज ए सॉल्वेंट यहाँ पर यूज होगा, ठीक है, पानी एज ए सॉल्वेंट था यहाँ पर, ठीक है, और सॉल्यूट कौन था, शुगर। तो किसी फिक्स टेम्परेचर पर, ये चीज़ें सब किसी टेम्परेचर पे ही हम कहेंगे, ठीक है, किसी टेम्परेचर पर, जैसे अभी नॉर्मल रूम टेम्परेचर में मैं बात करूं तो किसी रूम टेम्परेचर पे यहाँ पर क्या है, किसी सॉल्वेंट में किसकी सॉल्यूट की मैक्सिमम मात्रा जितना उसमें घुल सकता है, ठीक है, उसी को उसकी क्या कहते हैं, सॉल्युबिलिटी कहते हैं। तो सॉल्युबिलिटी मैक्सिमम अमाउंट ऑफ क्या है, सॉल्यूट है, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है जो किसी टेम्परेचर पर, जो किसी टेम्परेचर पर किसी सॉल्वेंट में <coughs> घुल सकती है, तो वही क्या कहलाती है हमारे पास, उसकी सॉल्युबिलिटी कहलाती है, सॉल्यूशन की सॉल्युबिलिटी यहाँ पर हम कहेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आगे क्या है, अब आता है यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। तो कंसंट्रेशन का मतलब क्या है, कंसंट्रेशन यानी कि कितना सॉल्यूट हमने उसमें घोला है, ठीक है। कंसंट्रेशन से मतलब क्या है, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, मेरे पास क्या है, एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, ठीक है, इसमें भी मेरे पास वाटर है, इसमें भी मेरे पास वाटर है, ठीक है, मैंने ले लिया, चलो 100 एम एल वाटर ले लिया मैंने यहाँ पर, यहाँ पर भी मैंने 100 एम एल वाटर ले लिया, 100 मिलीलीटर वाटर ले लिया। फिर मैं यहाँ पर ऐड कर दिया, मैंने यहाँ पर 10 ग्राम क्या कर दिया मैंने, शुगर ऐड करा, यहाँ पर 10 ग्राम शुगर ऐड करा, यहाँ पर मैंने 20 ग्राम शुगर ऐड किया, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ तो इस क्या है, 100 एम एल वाटर में क्या है, 10 ग्राम शुगर ऐड हुआ है, मतलब इतना शुगर इसमें घुला हुआ है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो 100 एम एल एच टू ओ में वाटर में क्या है, यहाँ पर 20 ग्राम शुगर घुला हुआ है। तो मैं कहूँगा यहाँ पर कि जो कंसंट्रेशन है, कंसंट्रेशन किसकी, यहाँ पर ये प-, इसको मैं नाम ए दे देता हूँ और इसको बी दे देता हूँ। तो <coughs> सॉल्यूशन ए है और ये सॉल्यूशन बी है। तो सॉल्यूशन ए की कंसंट्रेशन क्या होगी, कम होगी, तो इसकी कंसंट्रेशन कम होगी।
ठीक है, विद कंपेयर टू यहाँ पर सॉल्यूशन बी। क्यों? तो कंसंट्रेशन किस चीज़ से बता रहे हैं हम? कंसंट्रेशन को हम बता रहे हैं किससे, जो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है वो कितना ऐड हुआ है एक फिक्स अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में, ठीक है। फिक्स अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट हमारे पास 100 एम एल दोनों जगह, तो उसमें कितना अमाउंट सॉल्यूट का हमने ऐड किया हुआ है, तो जितना ज़्यादा उसमें सॉल्यूट ऐड होगा, यानी कि जितना ज़्यादा सॉल्यूट उसमें घुला हुआ होगा, उसको कहेंगे हम कि उसका कंसंट्रेशन ज़्यादा है, और जिसमें कम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट घुला हुआ होगा उसको कहेंगे हम कि इसका क्या है, कंसंट्रेशन कम है, ठीक है। इतनी बात आई थिंक आपको समझ में आ रही होगी। अब इन सबको हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ टर्म हैं उनके आधार पर इनको हम यहाँ पर बता सकते हैं। जैसे कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन हम सबसे पहले बताएंगे mass by mass percentage of a solution. Mass by mass, तो हम क्या लेंगे, मास ऑफ सॉल्यूट लेंगे, ठीक है, मास ऑफ सॉल्यूट लेंगे क्योंकि हमको बताना है ना मास अपॉन मास, तो हमने क्या लेना है, मास ले लेना है, मास अपॉन मास, ठीक है, मास अपॉन मास। अब किसका मास लेना है हमें, हमको क्या बताना है, हमको बताना है यहाँ पर कि इसकी कंसंट्रेशन क्या है। तो हम हमेशा क्या लेते हैं, सॉल्यूशन लेते हैं, तो मास ऑफ सॉल्यूशन, तो किसके कंपैरिजन में बताएंगे, सॉल्यूशन के कंपैरिजन में बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मास ऑफ सॉल्यूशन है, तो सॉल्यूशन को लेंगे हम यहाँ पर अपॉन में, और यहाँ पर मास ऑफ सॉल्यूट ले लेंगे, मास ऑफ सॉल्यूट, ठीक है। तो कंसंट्रेशन कैसे किसका बताते हैं हम, सॉल्यूशन का बताते हैं। तो सॉल्यूशन में कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है उसका मास ले लेंगे दोनों का, तो यहाँ पर mass by mass percent of solution निकल कर आ जाएगा। और जबकि हम परसेंटेज यूज करेंगे तो परसेंटेज यूज करने के लिए हमें यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके परसेंटेज में आ जाएगा। और मास बाई मास <coughs> की बात जब भी होगी तो यहाँ पर क्या है हमारे पास, किसकी कंसंट्रेशन बताते हैं हम, सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन बताते हैं। कैसे बताएंगे, तो मास ऑफ सॉल्यूशन लेंगे, सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन बताने के लिए मास ऑफ सॉल्यूशन लेंगे, ठीक है। और उसको उसमें क्या ले लेंगे, ऊपर ऊपर हम यहाँ पर सॉल्यूट का ले लेंगे, सॉल्यूट का मास ले लेंगे और उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलेगा, mass by mass percentage of a solution, ठीक है। आई थिंक आपको ये बात यहाँ पर समझ में आ चुकी होगी, क्योंकि हमें अपॉन में क्या लेना है, सॉल्यूशन का मास लेना है, ठीक है। फिर आगे क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, a solution contains forty gram, forty gram of common salt. I think common salt सबको पता होगा कॉमन सॉल्ट क्या होता है, ठीक है। कॉमन सॉल्ट यानी कि एन ए सी एल, ठीक है। एन ए सी एल लिया हमने फोर्टी ग्राम, तीन सौ बीस ग्राम ऑफ वाटर लिया है। वाटर यहाँ पर क्या है हमारे पास ज़्यादा है, ठीक है। वाटर तो जो जिसकी अमाउंट ज़्यादा होती है वो होता है सॉल्वेंट, ठीक है। ये बात आपको बेसिक सी पता होगी पहले से, ठीक है। जिसका अमाउंट कम लेते हैं वो होता है हमारे पास सॉल्यूट, सॉल्यूट मतलब जो कम अमाउंट में लिया होता है, सॉल्वेंट मतलब जो ज़्यादा अमाउंट में लिया होता है, ठीक है, ये बात पहले से पता होगी आपको। फिर हमको क्या बताना है, calculate the concentration in terms of mass by mass. देखो मास बाय मास लेना हमको, तो हमको सबको पता है क्या होता है यहाँ पर, mass of solute, mass of solute upon mass of solution. तो यहाँ पर हमेशा याद रखना मास ऑफ सॉल्यूशन आता है यहाँ पर अपॉन में, मास ऑफ सॉल्वेंट मत कर देना, ठीक है, गलत हो जाएगा क्योंकि उसने यहाँ पर सॉल्वेंट का दिया हुआ है। हमको किसका लेना है, हमको लेना है यहाँ पर <coughs> सॉल्यूशन का। तो सॉल्यूशन कब बनता है, तो सॉल्यूशन बनता है हमारे पास, सॉल्यूशन कब बनता है, जब हमारे पास क्या होता है, सॉल्यूट और सॉल्वेंट, सॉल्यूट और सॉल्वेंट को जब ऐड कर देते हैं हम तो हमारे पास क्या बन जाता है, सॉल्यूशन बन जाता है। तो सॉल्यूट हमारे पास फोर्टी, फोर्टी ग्राम है और यहाँ पर बात करें सॉल्वेंट की तो 320 ग्राम यहाँ पर सॉल्वेंट हमारे पास मौजूद है। दोनों को ऐड करेंगे तो 20 और 40 60, तो 360 ग्राम हमारे पास यहाँ पर सॉल्यूशन आ जाएगा। तो 360 ग्राम हमारे पास सॉल्यूशन आ जाएगा, तो इसको सॉल्व यहाँ पर कर लेंगे। 360 यहाँ पर सॉल्यूशन आ गया, 40 ग्राम हमारे पास सॉल्यूट था, 100 यहाँ पर है। फिर अगर इसको यहाँ से काट देंगे 4 9, ठीक है, और नाइन वन जा नाइन, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, फिर ये भी 9 हो जाएगा, 1.11, ठीक है। तो यहाँ पर ये किसमें है, <coughs> परसेंटेज में, तो 11.1% क्या हो जाएगा इसका, यहाँ पर कंसंट्रेशन हो जाएगा। कैसा कंसंट्रेशन हो जाएगा, mass by mass percentage of a solution, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे तो इनको हम सॉल्व कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत की बात मुझे नहीं लगती कि आपको कोई होने वाली है। फिर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या आ जाता है हमारे पास, <coughs> यहाँ पर दूसरे तरीके से कैसे शो कर सकते हैं, मास बाई वॉल्यूम, ठीक है। तो वही सिंपल सी चीज़ है, मास लेना है हमें ऊपर, नीचे हमको वॉल्यूम लेना है, नीचे हमेशा किसका लेना है, सॉल्यूशन का लेना है, ठीक है। सॉल्यूशन का वॉल्यूम लेंगे, सॉल्यूशन का मास लेंगे, ठीक है, ऊपर सॉल्यूट का मास लेंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। और 100 से परसेंटेज, क्योंकि परसेंटेज बताना हमें, तो यहाँ पर 100 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो वेरी इजी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं कौन सा यहाँ पर, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। तो हमको क्या लेना है, वॉल्यूम लेना है। किसका वॉल्यूम लेना है, यहाँ पर सॉल्यूशन का वॉल्यूम लेना है, ठीक है। ऊपर क्या लेना है, वॉल्यूम लेना है, किसका, सॉल्यूट का वॉल्यूम लेना है। परसेंटेज तो यहाँ पर 100 से मल्टीप्लाई कर देना है, बहुत इजी है, इसको हम आसानी से कर लेंगे। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आ सकते हैं आप कर लेंगे उनको, क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा मुश्किल सा कैलकुलेशन भी नहीं आने वाला है इसमें। फिर आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं यहाँ पर सस्पेंशन की बात करते हैं। सस्पेंशन क्या होता है, सस्पेंशन क्या होता है, suspension is a heterogeneous mixture. Suspension क्या होता है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है। हेट्रोजीनियस मिक्सचर, ठीक है। <coughs> सस्पेंशन क्या होता है, हेट्रोजीनियस। हेट्रोजीनियस मिक्सचर का मतलब क्या हुआ, हेट्रोजीनियस मिक्सचर का मतलब हमको पता है क्या होता है, नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन। कि अगर हम क्या करें, यहाँ पर हमारे पास कुछ है, हमने क्या यहाँ पर क्या किया, ठीक है, वाटर था, इसमें हमने क्या डाल दिया, सैंड डाल दिया, ठीक है। यहाँ पर रेत डाले हमने, हिलाया इसको ढंग से, मिक्स हुआ, ठीक है। फिर हमने यहाँ पर का कंपोजिशन चेक किया, वो कुछ और निकला, यहाँ पर का कंपोजिशन चेक किया, वो कुछ और निकला। तो है ना ये यूनिफॉर्म कंपोजिशन, क्या नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन, तो इसको क्या कहते हैं हम, उसी को हम यहाँ पर हेट्रोजीनियस मिक्सचर कहते हैं। तो जो सस्पेंशन होता है वो हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है, ये हमेशा याद रखना। <coughs> अगर हम बात करें कि हमने जब पानी में रेत मिलाते हैं तो अगर उसको उसके बाद क्या है हिलाएंगे उसको ढंग से, तो वहाँ पर हम हमको देखने को मिलेगा कि रेत के पार्टिकल हम आसानी से देख सकते हैं कि जो पानी में रेत के पार्टिकल्स घुले हुए होते हैं वो आसानी से दिख जाते हैं कि कितने बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, उनको नेक्ड आइज से देख सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही उसको देखा जा सकता है बिना चश्मे के, बिना किसी चीज़ के, ठीक है, बिना किसी माइक्रोस्कोप के, यानी कि अपने नंगी आंखों से हम उनको देख सकते हैं, नेक्ड आइज से डायरेक्टली देख सकते हैं। फिर यहाँ पर बात आती थी पार्टिकल्स ऑफ अ सस्पेंशन, अब इसको याद रख लेना, scattered a beam of light, ठीक है। वो क्या कर सकते हैं, अभी उसके पार्टिकल क्या है, जब सॉल्यूशन देखा था हमने तो सॉल्यूशन के जो पार्टिकल थे वो कितने छोटे थे, एक नैनोमीटर से भी छोटे थे, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है ये काफ़ी बड़े होते हैं, उसके कंपेरिजन में ये तो बहुत बड़े होते हैं, ठीक है। तो इसके कारण यहाँ पर क्या हो सकता है, जब भी इनसे लाइट हम गुजारेंगे, इसमें से हम लाइट गुजारने का प्रयास करेंगे तो वो लाइट क्या होगा, जब इन पार्टिकल्स से टकराएगी तो वहाँ पर स्कैटरिंग होने लग जाती है, प्रकीर्णन होने लग जाता है। और जब भी प्रकीर्णन होगा तो यहाँ पर पाथ विजिबल हो जाएगा उसका, प्रकीर्णन होने से क्या होगा, वहाँ पर उसका जो रास्ता है वो हमको दिखने लग जाएगा, वहाँ पर चमकने लग जाएगा, ठीक है। जब भी उस सॉल्यूशन से हम लाइट को पास करेंगे, सॉल्यूशन से यानी कि सॉल्यूशन से नहीं सस्पेंशन से यहाँ पर लाइट को पास कराएंगे तो क्या होगा, यहाँ पर उसका पाथ विजिबल हो जाएगा। और इसी विजिबल पाथ को हम कहते हैं, क्या हो रहा है यहाँ पर, टिंडल इफेक्ट है। तो टिंडल इफेक्ट इसी को कहा जाता है, ठीक है। जब क्या होता है <coughs> कहीं पर से हम क्या कर सकते हैं, लाइट पास कराएं और उसमें मीडियम में क्या है, मीडियम में क्या रहता है, उसके पार्टिकल्स रहते हैं, और पार्टिकल जब पार्टिकल से क्या टकराती है, लाइट टकराती है, और लाइट के टकराने से वहाँ पर स्कैटरिंग होती है, स्कैटरिंग के बाद वो पाथ विजिबल हो जाता है, तो उसी इफेक्ट को क्या कहा जाता है, टिंडल इफेक्ट कहा जाता है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो the solute particle settle down, तो सॉल्यूट जो पार्टिकल है वो सेटल हो जाते हैं, नीचे सेटल हो जाते हैं। कैसे, जब उनको क्या रखा जाता है, लेफ्ट अनडिस्टर्ब, उनको हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे, छोड़ दिया हमने उनको, ठीक है। अभी हमने यहाँ पर रेत डाला था पानी में, घोल के इसको मिलाया था, ठीक है। उसके बाद इसको आधे घंटे के लिए हम ऐसे ही रख दें, छोड़ दें इनको, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा, कुछ देर बाद हम देखेंगे कि जो इसके पार्टिकल्स थे, सैंड के पार्टिकल्स, वो क्या हो गए, वो नीचे तली में बैठ जाते हैं, ठीक है। वो कहाँ पर बैठ जाते हैं, तली में बैठ जाते हैं, और यहाँ पर क्या हो जाता है, तो इसी कारण हम क्या कहेंगे कि जो सस्पेंशन होता है वो अनस्टेबल होता है। जैसे हमने देखा था सॉल्यूशन, जब हमने चीनी घोली थी पानी में तो उसके बाद हमने उसको कुछ देर के लिए छोड़ दिया था, तो वो जैसा का तैसा ही रहता है, वहाँ पर जो चीनी के क्या है मॉलिक्यूल्स है वो नीचे नहीं जाकर बैठते हैं। तो यहाँ पर बट क्या है, सस्पेंशन में जब रेत हमने मिलाया तो रेत के पार्टिकल कुछ देर बाद क्या हो जाते हैं, नीचे बैठ जाते हैं तली में। तो वहाँ पर इससे हम कह सकते हैं कि जो सस्पेंशन होता है वो अनस्टेबल होता है, वो कुछ देर बाद यहाँ पर क्या हो जाता है, नीचे डाउन <coughs> सेटल डाउन हो जाते हैं। अब बात करें यहाँ पर दे कैन बी सेपरेटेड. अगर हम यहाँ पर सॉल्यूट के पार्टिकल्स, जो हमारे पास सस्पेंशन था वहाँ पर हमने सॉल्यूट के पार्टिकल्स क्या लिए, रेत लिए। रेत के पार्टिकल जो हैं उनको क्या कर सकते हैं हम, कुछ क्या करें हम यहाँ पर <coughs> अगर सेपरेट करने का प्रयास करें तो उनको फिल्ट्रेशन मेथड से सेपरेट किया जा सकता है। एक कपड़ा लो, कपड़े में क्या करो वहाँ पर उसको छान दो, तो यहाँ पर फिल्ट्रेशन की प्रोसेस हो जाएगी। तो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस से क्या होगा, यहाँ पर हम अलग कर सकते हैं सस्पेंशन को, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है when the particle settle down, जब ये पार्टिकल सेटल डाउन हो गए। अब एक बात बताओ मुझे, जो प्रकीर्णन हो रहा था वो किसके कारण हो रहा था, रेत के कणों के कारण हो रहा था, रेत के पार्टिकल्स के कारण हो रहा था। अब वो रेत के पार्टिकल्स ही नीचे बैठ जाएँगे और उसके बाद क्या करें हम, उसमें से हम क्या करें, लाइट पास कराएँ, सस्पेंशन में से लाइट पास कराएँ, तो क्या वो लाइट पास नहीं होगा, ठीक है। अगर बात कर रहे हैं हम कि यहाँ पर जब क्या था <clears throat> रेत के कण मिले हुए थे तो वो घूम रहे थे ऊपर, तो उसके पार्टिकल से लाइट टकरा के क्या हो रही थी, पाथ विजिबल कर रही थी। बट अब क्या हो चुका है, वो जो पार्टिकल्स है उसके नीचे तली में बैठ चुके हैं, तो अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर वो प्रकीर्णन की प्रक्रिया को शो नहीं करेंगे, तो यहाँ पर क्या नहीं होगा, अब स्कैटरिंग की <coughs> प्रक्रिया नहीं होगी, ठीक है। तो जब भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसके पार्टिकल नीचे बैठ जाएँगे, तो उसके बाद यहाँ पर हमको स्कैटरिंग देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं टिंडल इफेक्ट, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा जंगलों में क्या होता है, यहाँ पर ठीक है, जब भी सूरज का प्रकाश आता है ऊपर से तो हमको देखने को मिलता है कि कहीं क्या होता है, कोहरा लगा होता है, तो कोहरे से टकरा कर क्या होता है, एक विजिबल पाथ का निर्माण हो जाता है। ये देखो <coughs> हमको ऐसे चमकता हुआ रास्ता दिखता है, तो ये कौन सा इफेक्ट है, यही तो हमारे पास टिंडल इफेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये एग्जाम्पल ले रखा है, ये हमारे पास सॉल्यूशन है, ये है हमारे पास सॉल्यूशन, और यहाँ पर क्या है हमारे पास सस्पेंशन, सॉल्यूशन है, और ये है हमारे पास सस्पेंशन। तो सॉल्यूशन से जब हम लाइट पास कराते हैं तो यहाँ पर हमको रास्ते में कुछ नहीं दिखता, चमकता हुआ कुछ नहीं दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर कोई रास्ते में चमक नहीं दिख रही है। बट जैसे ही हमने क्या करा, यहाँ पर ये सस्पेंशन से पा, पास हुआ है, तो यहाँ पर हमको चमकदार रास्ता दिख रहा है, ठीक है। ये पाथ विजिबल है हमारे लिए, ठीक है। तो यहाँ पर से हम कह सकते हैं कि क्या होता है, जो सस्पेंशन होता है उनमें टिंडल इफेक्ट देखने को मिलता है, ठीक है। आई थिंक इतनी बात आपको समझ में आ चुकी होगी। फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या होता है, एक यहाँ पर टॉपिक हमारे पास कोलाइडल सॉल्यूशन। अब कोलाइडल सॉल्यूशन क्या होता है, कोलाइडल सॉल्यूशन क्या होता है, तो कोलाइडल सॉल्यूशन भी क्या है, एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है, ठीक है। कोलाइडल सॉल्यूशन क्या होता है, ये भी एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है। हेट्रोजीनियस मिक्सचर हमेशा याद रखना क्या होता है, जिसमें नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन होता है। नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन से मतलब क्या होता है कि अगर यहाँ कहीं किन्हीं दो जगहों का क्या देखें हम कंपोजिशन देखें तो वो सेम ना हो, ठीक है। किन्हीं दो जगहों का कंपोजिशन देखें, ठीक है, तो वो सेम ना हो, तो इसी को कहा जाता है यहाँ पर नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन। तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर क्या होता है, जिसमें कंपोजिशन नॉन यूनिफॉर्म होता है, ठीक है, तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर कहलाता है। The size of particles of a colloid, ठीक है, ये जो साइज होता है कोलाइडल, कोलाइड पार्टिकल्स का, तो अभी हमारे को, हमारे पास क्या था, सबसे पहले था सॉल्यूशन, उसके बाद हमारे पास क्या था, सस्पेंशन, सॉल्यूशन था और सस्पेंशन था, ठीक है, दो तरीके का यहाँ पर हमारे पास <coughs> क्या थे, मिक्सचर थे, सॉल्यूशन एंड सस्पेंशन। हमने देखा था कि सॉल्यूशन के पार्टिकल्स का साइज बहुत छोटा होता है, एक नैनोमीटर के करीब, ठीक है, और सस्पेंशन का <coughs> इसके कंपैरिजन में बहुत बड़ा होता है, ठीक है, इनका साइज इसके कंपैरिजन में बहुत बड़ा होता है। अब यहाँ पर बात करें जो कोलाइड, तो कोलाइड के जो <clears throat> पार्टिकल्स होते हैं, कोलाइड के जो पार्टिकल्स होते हैं उनका साइज मीडियम होता है। कोलाइड के पार्टिकल जो होते हैं उनका साइज मीडियम होता है, तो इन दोनों के बीच में उसका साइज होता है, ना ही ज़्यादा छोटा साइज होता है ना ही ज़्यादा बड़ा इनके पार्टिकल्स का साइज होता है, ठीक है। तो अब अगर यहाँ पर बात करें तो ये क्या है, the size of particles of colloid is too small, ठीक है, बहुत छोटा होता है इनका साइज, किस चीज़ के लिए, ऐसे ही बिना <coughs> किसी जो हमारे नेक्ड आइज होते हैं, नेक्ड आइज से देखने के लिए क्या होता है, इनका साइज बहुत छोटा होता है। लेकिन इनका जो पार्टिकल्स का साइज इतना बड़ा होता है कि ये क्या कर सकें, स्कैटरिंग कर सके, लाइट की स्कैटरिंग ये कर सके, इतना बड़ा इनके पार्टिकल्स का साइज होता है। बट <coughs> इतना छोटा साइज होता है इनके पार्टिकल्स का कि उनको हम नेक्ड आई से नहीं देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करें जो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं, कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं उनमें क्या देखने को मिलता है हमें, स्कैटरिंग ऑफ लाइट देखने को मिलती है, यहाँ पर टिंडल इफेक्ट देखने को मिलता है। तो हमेशा याद रखना, पेपर में क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि जो क्या होते हैं कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं, क्या उनमें टिंडल इफेक्ट देखने को मिलता है। तो आप सोचेंगे कि यहाँ पर क्या है, बहुत छोटा साइज होता है इनके पार्टिकल्स का, तो आप यहाँ पर गलत करके आ सकते हैं। तो आपको हमेशा याद रखना है जो कोलाइडल सॉल्यूशन होता है वो टिंडल इफेक्ट शो करते हैं, क्योंकि वहाँ पर स्कैटरिंग ऑफ लाइट करने के लिए जो साइज होता है किसका, पार्टिकल्स का, वो इनफ होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं हम, they do not settle down. जब भी हम इनको क्या अनडिस्टर्ब छोड़ देते हैं, ठीक है, अनडिस्टर्ब छोड़ देते हैं तो ये सेटल डाउन नहीं होते हैं, ये सेटल डाउन नहीं होंगे तो इसका मतलब ये क्या है, ये स्टेबल हैं। ये सेटल डाउन नहीं हो रहे हैं, इसका मतलब क्या है, ये ये स्टेबल पार्टिकल्स हैं, होते हैं इनके, ठीक है। कोलाइडल सॉल्यूशन क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। और अगर बात करें कि इनको फिल्टर किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता, तो इनको फिल्टर नहीं किया जा सकता, तो इसके पार्टिकल्स को फिल्टर की प्रोसेस से सेपरेट नहीं किया जा सकता है। हमेशा याद रखना कि जो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है इनके लिए यूज नहीं हो सकती है, वो किसके लिए यूज हो सकती है, यहाँ पर सस्पेंशन के लिए यूज हो सकती है। तो यहाँ पर अगर बात करें आगे, बट अ स्पेशल टेक्निक, तो इनको किसके द्वारा यहाँ पर अलग किया जा सकता है, इसके पार्टिकल्स को किसके द्वारा अलग किया जा सकता है, तो यहाँ पर एक स्पेशल क्या होता है, सेपरेशन की टेक्निक होती है जिसको कहा जाता है सेंट्रीफ्यूगेशन, अभिकेंद्रीकरण, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगेशन का मेथड होता है, इसके द्वारा इनको क्या किया जा सकता है, अलग किया जा सकता है। जैसे सेंट्रीफ्यूगेशन की प्रोसेस अगर मैं बात करूँ आपसे, एक कोलाइडल सॉल्यूशन होता है हमारे पास मिल्क, मिल्क जो है कोलाइडल सॉल्यूशन होता है। अगर मिल्क को क्या कर दें हम, मिल्क में, मिल्क को हम क्या करें, यहाँ पर <coughs> मिल्क रखा हुआ और ये चक्री को क्या बोलते हैं पता नहीं, नाम भूल गया मैं इसका, ठीक है। इसको अगर हम क्या करें, घुमाते रहे घुमाते रहे घुमाते रहे, तो यहाँ पर से क्या निकल जाएगी हमें, यहाँ से इसकी क्रीम जो है दूध में से क्रीम निकल जाती है, ठीक है। तो ये कौन सा प्रोसेस होता है, इसको कहा जाता है सेंट्रीफ्यूगेशन, ठीक है। तो सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस के द्वारा क्या किया जा सकता है, इसके कंपोनेंट को अलग किया जा सकता है। जैसे अगर हमको क्या निकालना है, दूध में से मलाई निकालनी है, तो उसके लिए कौन सा प्रोसेस यूज किया जाता है, वही प्रोसेस है कहलाता हमारे पास सेंट्रीफ्यूगेशन। इससे हमको एक बात पता चलती है कि जो मिल्क होता है, मिल्क क्या होता है, मिल्क एक कोलाइडल सॉल्यूशन है, ठीक है। I think इतनी बात आपको समझ में आ चुकी होगी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स हैं किसके, कोलाइड्स के। तो कोलाइड्स के एग्जाम्पल हमको रखने हैं याद, तो कोलाइड के सॉल्यूशन हम <coughs> कोलाइड के एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पर याद करने हैं हमें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में आने वाले हैं, तो हमको ये करने होंगे। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो जो कोलाइड, अभी मैं बात करता हूँ सॉल्यूशन की। अभी यहाँ पर एक चीज़ समझ लेते हैं, सॉल्यूशन होता है जैसे, ठीक है, तो सॉल्यूशन किससे मिलकर बना होता है, सॉल्यूशन बनता है सॉल्यूट, सॉल्यूशन किससे मिलकर बना होता है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट। सॉल्यूशन किससे मिलकर बना होता है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट से मिलकर यहाँ पर सॉल्यूशन का फॉर्मेशन होता है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर कोलाइडल सॉल्यूशन की। तो कोलाइडल सॉल्यूशन में सॉल्यूट की जगह तो क्या आ जाता है, सॉल्यूट की जगह यहाँ पर डिस्पर्स फेज हो जाता है, डिस्पर्स फेज, ठीक है। और यहाँ पर सॉल्वेंट की जगह क्या यूज किया जाता है, डिस्पर्सिंग मीडियम। तो टर्म अलग अलग हो गए यहाँ पर, ठीक है, सेम काम रहेगा उनका। जो ज़्यादा अमाउंट पे रहेगा हमारे पास उसको कहेंगे हम डिस्पर्सिंग मीडियम, और जो कम अमाउंट में रहेगा हमारे पास उसको कहेंगे हम डिस्पर्स फेज, ठीक है। तो यहाँ पर I think ये बात आपको समझ में आ रही होगी। तो अब यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर इनके आधार पर यहाँ पर कुछ टाइप होते हैं कोलाइडल सॉल्यूशन के, और यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल है उनके, ठीक है। तो ये चीज़ हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो अब मैं बात करता हूँ <clears throat> किस चीज़ की, यहाँ पर गैस, अगर डिस्पर्सिंग मीडियम गैस है, अभी यहाँ पर देखो, यहाँ पर गैस गैस लिया इन्होंने, ठीक है। अगर डिस्पर्सिंग मीडियम क्या है, गैस है, और क्या है, डिस्पर्स फेज क्या है, लिक्विड है, लिक्विड डिस्पर्स फेज है, ये कम अमाउंट में ले रखा है, ठीक है। ये बात हमेशा याद रखना, डिस्पर्सिंग मीडियम क्या होता है, हमेशा ज़्यादा अमाउंट में लिया जाता है, और डिस्पर्स फेज हमेशा कम अमाउंट में लिया जाता है। इसको यहाँ पर याद रख लेना, कम, और ये लिया जाएगा ज़्यादा, <clears throat> ठीक है। इसको परिक्षिप्त परावस्था कहते हैं, इसको परिक्षेपण माध्यम कहते हैं हिंदी में, ठीक है। तो लिक्विड, अगर लिक-, ये हमने कम लिया है लिक्विड, और ये ज़्यादा ले रखा है, ठीक है, डिस्पर्सिंग मीडियम गैस। तो यहाँ पर जो टाइप बनता है उसको बोलते हैं एरोसोल, एरोसोल बनता है। और यहाँ पर इसका अगर एग्जाम्पल की बात करें तो जो फॉग होता है, बादल होते हैं, क्लाउड्स, मिस्ट, यानी कोहरा रहता है, ठीक है, कोहरा रहता है, ये सब क्या है एग्जाम्पल एरोसोल के। तो एरोसोल इसमें क्या रहेगा, गैस की अमाउंट ज़्यादा रहेगी और लिक्विड की अमाउंट कम रहेगी। अब बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्या है, अब हमने सॉलिड को किसमें मिला दिया, गैस में मिला दिया। सॉलिड को किसमें मिला दिया, गैस में मिला दिया। तो यहाँ पर फिर क्या बनेगा, एरोसॉल बनेगा। जैसे कि कौन सा, स्मोक, धुआँ जो होता है, धुएँ में भी क्या हो, धुआँ क्या है, एक एरोसॉल है। ऑटोमोबाइल के एग्जॉस्ट से जो भी निकलता है यहाँ पर धुआँ, उसको भी क्या, वो भी क्या है, एरोसॉल है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है हमारे पास यहाँ पर डिस्पर्जिंग फेज, अगर लिक्विड है हमारे पास और डिस <coughs> डिस्पर्जन, डिस्पर्जिंग मीडियम क्या है, लिक्विड है, और डिस्पर्स फेज गैस है, यानी कि ज़्यादा अमाउंट में लिक्विड है और कम अमाउंट में गैस है हमारे पास। तो फिर क्या बनता है, फॉर्म बनता है यहाँ पर। ये फॉर्म का अगर एग्जांपल देखें हम तो यहाँ पर सेविंग क्रीम इसका एग्जांपल है, सेविंग क्रीम यहाँ पर फॉर्म का एग्जांपल हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें कि लिक्विड, अब हम देखेंगे लिक्विड का लिक्विड में, ठीक है, लिक्विड का लिक्विड में कोलाइड। तो यहाँ पर <coughs> कम अमाउंट में भी लिक्विड और ज़्यादा अमाउंट में भी लिक्विड ही ले रखा हमने, ठीक है। यहाँ पर कुछ और, तो यहाँ पर क्या होता है, इस तरीके का जो भी टाइप बनेगा यहाँ पर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, सुनिए, ठीक है। एग्जाम में क्या पूछा जाता है कि क्या होता है कि जो है मिल्क क्या है, ठीक है, या तो क्वेश्चन पूछ देगा कि मिल्क क्या है, ऑप्शन दे देगा कि इमल्सन है, सॉल है, फॉर्म है या एरोसॉल है, तो यहाँ पर से आपका इस तरीके से भी दे सकता है। या फिर क्वेश्चन पूछ देगा कि इमल, इनमें से इमल्सन है और ऑप्शन में दे देगा यहाँ पर मिल्क, सेविंग क्रीम, फॉग और यहाँ पर क्या दे देगा, रबर। तो इस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, ठीक है। तो जो आपको याद रखना है, जो मिल्क होता है, मिल्क क्या होता है, इमल्सन होता है। आपको याद रखना है जो फेस क्रीम होती है, ठीक है, वो क्या होती है, वो भी इमल्सन होती है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट आता है लिक्विड। लिक्विड में कौन डाल रखा है यहाँ पर, सॉलिड। लिक्विड में सॉलिड डाला हुआ है, तो इस तरीके का जो भी क्या बनता है यहाँ पर कोलाइडल सॉल्यूशन बनता है, उसको सॉल कहा जाता है। जैसे हमारे पास क्या है, milk of magnesia, milk of magnesia या फिर मड, कीचड़। तो ये जो भी होता है ये कैसे होते हैं, ये होते हैं सॉल। फिर नेक्स्ट आता है यहाँ पर <coughs> गैस डाला हुआ है सॉलिड में, गैस किसमें डाला हुआ है, सॉलिड में डाला हुआ है, तो यहाँ पर फॉर्म, तो ये सेकंड टाइप ऑफ फॉर्म है हमारे पास। तो इस तरीके का जो भी होता है, जैसे रबड़ देखा होगा आपने, स्पंज देखा होगा आपने, ठीक है, या फिर फॉर्म, गद्दे टाइप के फॉर्म वाले गद्दे देखा आपने, वो वाला। ये प्यूमिस क्या होता है यार, मुझे नहीं पता है क्या होता है, देख लेना इसको क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट आता है क्या है, लिक्विड डाला हुआ है सॉलिड में, <coughs> लिक्विड डाला होता है सॉलिड में, तो इस तरीके के जो भी बनते हैं वो क्या बनते हैं, किस टाइप के यहाँ पर कोलाइड बनते हैं, तो जेल बनता है। यहाँ पर आपने देखा होगा बालों पे जेल लगाते हैं, ठीक है, तो वो क्या है, वो भी इसी का एग्जाम्पल है। उसमें क्या है हमारे पास, डिस्पर्जिंग मीडियम क्या है, सॉलिड है, और डिस्पर्स फेज क्या है, लिक्विड है। तो इस तरीके का अगर हम एग्जांपल देखें तो जेली, आपने खाने वाली जेली भी देखी होगी, चीज़, बटर, ठीक है, ये जो भी हैं ये सब एग्जाम्पल है जेल के। और अब यहाँ पर आता है हमारे पास, अगर सॉलिड को सॉलिड में मिलाया जाता है, ठीक है, अगर डिस्पर्जिंग मीडियम है, अगर वो भी सॉलिड है, डिस्पर्स फेज है वो भी सॉलिड है, तो यहाँ पर क्या बनता है, तो यहाँ पर सॉलिड सॉल बनता है। और यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो जो कलर्ड क्या होते हैं, जेम स्टोन्स होते हैं, ठीक है, नगीने बोलते हैं शायद इनको, ठीक है, नगीने वगैरह जो भी होते हैं, या मिल्की ग्लास जो होता है, दूधिया टाइप के ग्लास जो बनते हैं, वो क्या रहते हैं, वो भी सॉलिड सॉल का एग्जाम्पल है। और सॉलिड सॉल कब बनता है, जब क्या होता है, डिस्पर्सिंग मीडियम सॉलिड होता है और डिस्पर्स्ड फेज भी सॉलिड होता है, तो तब क्या बनता है, यहाँ पर सॉलिड सॉल का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब आपने देखा होगा कि हमने ये सब चीज़ें कर ली, हमने यहाँ पर एक चीज़ नहीं देखी, गैस को गैस में मिलाने पर, ठीक है, गैस को जब गैस में मिलाया जाता है, ठीक है, यानी कि डिस्पर्सिंग मीडियम भी गैस हो और डिस्पर्स्ड फेज भी गैस हो, तो क्या ये जो बनने वाला यहाँ पर मिक्सर रहेगा वो क्या हमारे पास यहाँ पर कोलाइडल सॉल्यूशन बनेगा, ठीक है। तो आप मुझे एक बात बताइए, गैस और गैस का जो मिक्सर बनता है, ठीक है, जैसे मैं गैस और गैस का एग्जाम्पल के लिए हम देख लेते हैं, हमारा एयर है, एयर क्या है, एयर गैस और गैस का मिक्सचर है, बहुत सारे गैसेज हैं। तो क्या आप मुझे यहाँ पर बता सकते हैं कि कहीं पर जैसे ये रूम है तो रूम के किसी एक कोने से आप सैंपल ले लो और रूम के किसी और कोने से आप सैंपल ले लो, तो क्या दोनों का कंपोजिशन सेम होगा या डिफरेंट होगा, ठीक है। या फिर आप कमरे में से कहीं पर से भी आप दो सैंपल उठाइए और वहाँ पर सोचिए इस बारे में कि क्या बोलते हैं यहाँ पर कि इनका कंपोजिशन सेम होगा या डिफरेंट होगा, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर हर जगह पर जो भी है कमरे में वो कंपोजिशन सेम रहेगा। और हम जब भी हम देखते हैं कि सेम कंपोजिशन हो किसी चीज़ का, ठीक है, तो अगर मिक्सर में क्या रहे, सेम कंपोजिशन रहे, तो वहाँ पर क्या बन जाता है, वहाँ पर बन जाता है यूनिफॉर्म कंपोजिशन हो तो वहाँ पर बन जाता है हमारे पास सॉल्यूशन। वहाँ पर क्या बनता है, यूनिफॉर्म कंपोजिशन को बोलते हैं सॉल्यूशन। सॉल्यूशन को होता है किस क्या, <coughs> यूनिफॉर्म कंपोजिशन। वहाँ पर हम क्या नहीं बोलेंगे अब कि कोलाइडल सॉल्यूशन है, इसलिए यहाँ पर गैस का गैस में क्या नहीं है, कोलाइडल सॉल्यूशन नहीं देखने को मिल रहा है, क्योंकि गैस और गैस जब भी मिल जाएंगे तो वहाँ पर यूनिफॉर्म कंपोजिशन बनेगा और यूनिफॉर्म कंपोजिशन हमें पता है होमोजीनियस मिक्सचर होता है, ठीक है, यहाँ पर हेट्रोजीनियस मिक्सचर नहीं बनता और जो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं वो हेट्रोजीनियस मिक्सचर होते हैं, ठीक है। I think ये बात आपको समझ में आ चुकी होगी। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, यहाँ पर से हम इससे आगे का जो चैप्टर है उसको हम कल डिस्कस करेंगे। तब तक आप पढ़ते रहिए, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।